पहले देश बोलते थे, हिंदुस्तान सुनता था। आज हिंदुस्तान बोलता है, सारे देश सुनते हैं।
नहीं, फ्री की रेवड़ियाँ नहीं, जलेबी भी नहीं खाएंगे।
उन्होंने मतलब कोई काम नहीं करके दिखाती है, वादे तो बहुत बड़े बड़े कर लेती है।
जिसको कुछ लिखना नहीं आता उनको निगम पार्षद बना दो। आगे समझ से यही पता नहीं कि पैसा आएगा कहाँ से, क्या विकास करेगा वो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15 और मैं हूं अंजलि राठौर। आज हम पहुंचे हैं Ward No. 125 में, जहां पर bjp उम्मीदवार शशि यादव जी अपने प्रचार के लिए निकल चुके हैं। ऐसे में इनसे बातचीत करते हैं कि आज कौन सी जगह पर आए हैं और जनता से कितना प्रेम मिल रहा है।
अभी मैं अपने परिवार में ही हूँ। ये बड़ूसराय गांव है, ये हमारा ही परिवार है और सदैव बड़ूसराय गांव का आशीर्वाद मेरे माता पिता पर, मेरे चाचा ताऊ पर, मेरे गांव पर, मेरे परिवार के साथ रहा है। उसी आस के साथ, क्योंकि जो भी शुरुआत होती है अपने परिवार से होती है। आप किसी भी कार्य की शुरुआत करते हैं तो कांगनहेड़ी गांव का कोई भी काम होता है बिना बड़ूसराय गांव के साथ के आशीर्वाद के नहीं हो सकता। तो इसलिए मैं अपने परिवार में आया हूँ, बड़ूसराय गांव में आया हूँ आशीर्वाद लेने कि आपके बच्चे ने आपकी सेवा की जिम्मेदारी उठाने की एक शपथ ली है, तो उस शपथ को निभाने के लिए आपका फिर से समर्थन चाहिए। तो और बड़ूसराय गांव ने बहुत ज़ोरदार तरीके से मेरे सभी पिता तुल्य बुजुर्गों ने मेरा साथ दिया है, सभी युवा साथियों ने मेरी ताकत बनाने का, बढ़ाने का पूरा आश्वासन दिया है।
अच्छा, जनता के बीच किन मुद्दों को लेकर उतरे?
जनता के बीच एक ही मुद्दा है, विकास का, नगर निगम के कामों का, जो हमारी गली नालियाँ और लाइटें हैं, इनका मुद्दा है, क्योंकि ये नगर निगम का चुनाव है। साथ में कोई और भी मुद्दा होगा जो शायद नगर निगम का भी ना हो, उसमें यदि मुझे आंदोलन के जरिए अपने देहात की, अपने गांव की, अपने बड़ूसराय गांव की कोई समस्याएं उठानी पड़ी, उन मुद्दों के लिए भी हम आगे बढ़ेंगे और समस्याओं के लिए आवाज़ उठाएंगे।
अच्छा, अपनी टक्कर किस उम्मीदवार से मान रहे हैं, कौन सी पार्टी से?
भारतीय जनता पार्टी के सामने कोई भी पार्टी टिक नहीं रही है। क्लीन स्वीप है पूरी दिल्ली के अंदर भारतीय जनता पार्टी की। आम आदमी पार्टी के कामों से जनता त्रस्त है। हम जहाँ भी जा रहे हैं, जिस गांव में जा रहे हैं, कुछ यही समस्याएं आ रही है कि हमारी, आप देखेंगे सड़क ये दिल्ली सरकार की अंडर आती है, सड़क कितनी टूटी हुई है, पानी की व्यवस्था नहीं है। तो जहाँ भी बात आ रही है नगर निगम के कामों से ज़्यादा दिल्ली सरकार के कामों की बात आ रही है। तो इसका रोष जो सात साल से आम आदमी पार्टी की सरकार है, उसका रोष बहुत दिख के आ रहा है। तो इसलिए क्लीन स्वीप है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार विजय बनेगी, टक्कर किसी से नहीं है। बीजेपी का कैंडिडेट जीत के आएगा यहाँ भी और पूरी दिल्ली में भी।
अच्छा, हमने कई पार्षदों से बातचीत की, बीजेपी पार्षदों से, उनका कहना है कि उन्हें दिल्ली सरकार फंड नहीं दे पाई, इस वजह से वो विकास नहीं कर पाए हैं। तो ऐसे में आप किस तरीके से आगे की रणनीतियों को तैयार करें?
आगे की रणनीति हमने ही नहीं, हमारे यशस्वी देश के गृह गृह मंत्री श्री अमित शाह जी ने रच दी है। दिल्ली सरकार बजट नहीं दे रही थी तो एमसीडी को एक कर दिया गया। आज एमसीडी एक है, सीधा बजट केंद्र सरकार से आएगा। आज हमारे गांव के अधिकारों के लिए, हमारे गांव के अधिकार का जो बजट है, हमें दिल्ली सरकार से मांगने की ज़रूरत नहीं है। उनके अधिकार का बजट सीधा का सीधा केंद्र सरकार से हमारे जो निगम पार्षद है उनके पास आएगा डायरेक्ट, क्योंकि एमसीडी एक हो चुकी है। मैं तो बस जनता से यही कहना चाहूँगा कि आप निर्दलीय आम आदमी पार्टी के उम्मीदवारों की तरफ ना देखें, क्योंकि एमसीडी केंद्र सरकार के अधीन आती है। यदि केंद्र सरकार के अधीन एमसीडी आती है तो बजट भी केंद्र सरकार को देना है। यदि एमसीडी का एमसीडी के अंदर भाजपा का प्रत्याशी विजयी होकर जाता है तो विकास कार्यों की लड़ी लग जाएगी और निर्दलियों पे और आम आदमी पार्टी पे जाने वाली वोटें केवल वोट कटाव कटने काटने का काम करेगी, हमारी वोट की शक्ति को खराब करेगी। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को हर सीट से जिताए और ज़्यादा से ज़्यादा विकास कार्य अपने क्षेत्र में कराए।
लेकिन आम आदमी पार्टी और उनके संयोजक अरविंद केजरीवाल एमसीडी में अपनी जीत बता रहे हैं, कह रहे हैं कि उनका सर्वे कह रहा है कि इस बार जनता परिवर्तन चाह रही है।
देश के अंदर सबसे ज़्यादा जमानत जब्त होने वाली सरकार कोई है तो वो आम आदमी पार्टी की सरकार है। ये झूठे ठोसले हैं उनके, उनके कहीं भी गुजरात में भी मोदी जी के ऊपर पूरा गुजरात की जनता को भरोसा है और दिल्ली में भी मोदी जी के जैसे काम कार्य किए गए और गृह मंत्री जी ने जैसे एमसीडी को किया, उस पर भी भारतीय जनता पार्टी का पूरा विश्वास है।
ये क्षेत्र जो है आपका सबसे बड़ा क्षेत्र माना जा रहा है, तो ऐसे में 26 के आसपास ये पूरे गांव हैं यहाँ पर, तो इतने बड़े क्षेत्र को कैसे कवर करेंगे और कैसे विकास की गंगा बहाएंगे?
यहाँ पे हर गांव में बहुत जागरूक मतदाता भी हैं और जागरूक आरडब्ल्यूए की कमेटी भी है। सभी लोग मिलजुल कर विकास कार्यों को करेंगे। क्षेत्र कितना भी बड़ा हो, हम सब मिलके जनता के साथ वो काम करेंगे।
देख रहे हैं यहाँ पर इस वक्त इनके साथ तमाम कार्यकर्ता, बीजेपी नेता यहाँ पर मौजूद हैं जो इनके साथ अब डोर टू डोर कैंपेन करने में लगे हुए हैं। ऐसे में आप देख पा रहे हैं तस्वीरों में कि किस तरीके से जनता इन्हें प्रेम दे रही है। ये इस वक्त जिस गांव में आए हैं वहाँ के लोग, बुजुर्ग, महिलाएं, सभी लोग इनका समर्थन कर रहे हैं। तो ऐसे में आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से बीजेपी कैंडिडेट shashi yadav को किस तरीके से भरपूर प्रेम मिल रहा है और ऐसे में ये जनता के बीच लगातार उतर रहे हैं और किस तरीके से Ward No. 125 के विकास की बात यहाँ पर की जा रही है। ऐसे में देखिए आगे चलेंगे और आपको दिखाएंगे कि ये आगे चल रहे हैं और जनता के बीच लगातार बने हुए हैं।
अब बड़ूसराय गांव में प्रचार के लिए पहुंचे शशि यादव को कितना प्रेम जनता दे रही है, जनता से ही जान लेते हैं। कितना प्रेम दे पा रहे हैं उन्हें?
बहुत ज़्यादा समर्थन के हिसाब से ये सीट क्लियर है।
क्लियर है, मतलब टक्कर किसी और से नहीं मांग रहे हैं।
को हम किसी से टक्कर ही नहीं मांग रहे, बीजेपी के सामने कोई डटता ही नहीं है।
अच्छा, किन किन मुद्दों के आधार पर वोट डालोगे?
मुद्दे तो ये है जी, आज तकरीबन सात आठ साल से आम आदमी पार्टी है, ये एक करप्टेड पार्टी है, इसका कोई नहीं है, कहीं टिकने के लिए कोई नहीं है। अभी देखो आज भी मेरे ख्याल से तीन अरेस्ट हुए हैं नब्बे लाख के चक्कर में, नब्बे लाख रुपए सीट के बंटवारे में लिए उसने अखिलेश त्रिपाठी ने। तो ये इसका जो है सब कुछ ख़त्म होता जा रहा है। और एक बीजेपी ही ऐसी है जो इस देश को आगे ले जाएगी। पहले देश बोलते थे, हिंदुस्तान सुनता था, आज हिंदुस्तान बोलता है, सारे देश सुनते हैं। मोदी ने देश की छवि बहुत अच्छे से बनाई है,
तो मतलब इस बार जनता का विकास, जनता के छोटे मोटे काम जो रह जाते हैं, जो पार्षद को करने होते हैं, वो काम इस बार शशि जी करके दिखाएंगे।
बिल्कुल करके दिखाया, हंड्रेड परसेंट प्लस टेन परसेंट
तो लेकिन आम आदमी पार्टी कह रही है कि इस बार हमारी सीटें यहाँ से जल्दी आएंगी, ज़्यादा आएंगी और परिवर्तन इस बार चाहती है जनता, बीजेपी को हटाना चाहती है।
ज़्यादा आएंगे। बीजेपी को हटाना नहीं चाहती, बीजेपी को लाना चाहती है। बीजेपी को हटाना नहीं चाहती, बीजेपी को लाना चाहती है, आम आदमी पार्टी को हटाना चाहती है। और कांग्रेस का तो अस्तित्व भी खत्म हो चुका है।
तो मतलब टक्कर किसी से नहीं मान रहे।
टक्कर हम किसी से नहीं मांग रहे, हम किसी से नहीं मांग रहे टक्कर। बीजेपी बिल्कुल एकदम क्लीन स्वीप मारेगी।
अच्छा, आप किस आधार पर वोट डालेंगे?
फूल पर डालेंगे।
क्या देखकर फूल पर डालेंगे?
फूल पर दिक्कत क्या, अपना भाई है, हैं सब इस पार्टी से जुटे हुए हैं हम काफ़ी सालों से।
हाँ हाँ हाँ।
हमें इसी में फ़ायदा लगा और हमें कुछ नहीं लगा उसमें।
अच्छा, आम आदमी पार्टी कैसी लगती है?
हमको पार्टी सभी ठीक है, लेकिन जो हमें इसमें हुआ है वो हमें और किसी में नहीं लगा वो।
हाँ, और किसी में कुछ नहीं लगा। अच्छा, इस बार एमसीडी में किसकी लहर दिख रही है?
लहर भारतीय जनता पार्टी की दिख रही है,
अच्छा, और अन्य पार्टी जो विपक्षी पार्टियां हैं वो टक्कर नहीं देंगी?
लगता तो नहीं।
क्यों, आम आदमी पार्टी तो कह रही है कि इस बार एमसीडी में परिवर्तन करना चाहती है जनता।
कौन कह रही है पार्टी?
आम आदमी पार्टी कह रही है।
वो तो सभी कहेंगे, निर्दलीय भी कहेगा कि हम परिवर्तन करेंगे, वो तो सभी बोलेंगे।
हाँ, तो कह रहे हैं कि पिछले सालों में एमसीडी में कोई काम नहीं हुआ है, कह रहे हैं विकास नहीं हुआ है।
ये सब कहने की बातें हैं, विकास तो काम तो कर ही रहे हैं, सभी कर रहे हैं।
हाँ हाँ। अच्छा, तो आप कमल का फूल ही क्यों चुन रहे हैं?
कमल का फूल <laughs> बीजे बीजेपी सबका साथ सबका विकास, पूरा देश आगे बढ़ रहा है, ये इससे तो कोई फ़ायदा होना नहीं है कि भाई 200 यूनिट दे दी, इससे तो भिखमंगी की आदत ज़्यादा बढ़ रही है।
क्या देखा है सर? हाँ हाँ।
बस में किराया फ्री कर दिया, इससे क्या होगा? कोई फ़ायदा नहीं होगा इस बात से।
तो मतलब सबका साथ सबका विकास करना चाहते हो, फ्री की रेवड़ियां नहीं लेना चाहते?
नहीं, फ्री की रेवड़ियाँ नहीं, जलेबी भी नहीं खाएंगे।
हाँ, जलेबी भी नहीं खाएंगे। अच्छा, आप बताइए, इस बार कमल के फूल के साथ क्यों है?
हमें अपना मतलब स्वास्थ्य देखना, हमने अपने बच्चों को परिवर्तन लाना है और हमें अपना अपना हित में वोट डाल के ना भाई को आगे बढ़ाना है।
अच्छा, और जो पार्टियां हैं दूसरी पार्टी, उनको क्यों नहीं देख रहे हैं, उनके साथ क्यों नहीं खड़े?
ऐसा उनसे भी बहुत दे के देख लिया, लेकिन उन्होंने उन्होंने मतलब कोई काम नहीं करके दिखाती है। वादे तो बहुत बड़े बड़े कर लेती है।
अच्छा, इस बार क्या लग रहा है एमसीडी में किसकी लहर?
अब की बार हर बार जो पिछले तीन चार कार्यकाल से होता है, भारतीय जनता पार्टी विजय होगी। भारतीय जनता पार्टी की अब की बार भी लहर है।
अच्छा, इस बार शशि जी के साथ आप लगातार कैंपेन कर रहे हैं, तो कैसा रिस्पांस आपको देखने?
बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिल रहा है। अभी हम कल से सात आठ गाँव में जा चुके हैं, तो लोगों का जो इतना हजूम होता है ना, वो देख के एक आश्चर्यजनक दृश्य होता है कि भाई लोग आज भी भारतीय जनता पार्टी के प्रति इतना अपना विश्वास जता रहे हैं लगातार 2014 से। और shashi yadav का, क्योंकि ये युवा है, तीस वर्ष की आयु में भारतीय जनता पार्टी इसने टिकट प्राप्त की, पार्टी ने इस आयु में इतना बड़ा विश्वास जताया, तो लोगों के अंदर एक उमंग है कि भाई नया चेहरा है, नया आया है, संगठन का आदमी है, तो इसको एक बार मौका दे के देखो, ये आपकी जो उम्मीद है उस पर खरा उतरेगा।
अच्छा, लग रहा है कि लगातार कैंपेन कर रहे हैं आप, तो क्या लग रहा है कि जो विपक्षी पार्टियां हैं कहीं ना कहीं टक्कर देंगी या नहीं?
जी देखो, टक्कर सबका है, अपना अपना चुनाव प्रचार सब कर रहे हैं, लेकिन हमको कहीं दिखता नहीं, क्योंकि जो बीजेपी की है, जो आदरणीय मोदी जी का प्रभाव आज तक पूरे देश के अंदर है, और ये दिल्ली है, दिल्ली तो इज़ अ पॉलिटिकल हब है। मोदी जी को लोग दिन प्रतिदिन न्यूज़ पे देखते हैं, वैसे भी देख लेते हैं, तो बीजेपी का ही चल रहा है। या मेरे को लगता नहीं कि और कोई पार्टी, आम आदमी पार्टी या कांग्रेस कोई टिक पाएगा।
चाहे कोई भी समस्या हुई, विकास से लेके गौ सेवा से लेके हर मुद्दे पर शशि भाई ने जो भी है इस विकास क्षेत्र में, और हमारा सबसे मुद्दा है, सबसे बड़ा है कि इस प्रदेश को सबसे, इस दिल्ली का ही नहीं, इस पूरे भारत का सबसे स्वच्छ और विकासशील क्षेत्र बनाने का है।
अच्छा, आप बताइए कि किन मुद्दों के आधार पर वोट डालें?
जी हम युवा हैं, हम युवा तो हमारा जितना भी इस वार्ड के अंदर आप लगा लो 85,000 वोट है, तो कम से कम थर्टी थाउजेंड प्लस, तीस हज़ार प्लस यहाँ पर युवा की वोट है। एक युवा तो युवा में ही आस देखेगा ना कि भाई कल को हमारी जो वहाँ पर सदन में बैठ के आवाज़ कौन उठाएगा, तो शशि उठाएगा। और इसके अंदर जज्बा, इसके अंदर जुनून है, जो विकास कराएगा शशि कराएगा, युवाओं को एक स्थापित करेगा, अवधारणा स्थापित करेगा कि भाई एक युवा आगे बढ़ सकता तो और भी युवा आगे बढ़ सकता, तो सारा युवा, सारा अपने वार्ड का युवा शशि के साथ है। हम इसी नज़रिए से इसको देखते हैं कि ये हमारे लिए अच्छा करेगा, अपने वार्ड के लिए अच्छा करेगा।
अच्छा, आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार जो हैं और साथ ही साथ कांग्रेस के उम्मीदवार हैं, वो लगातार अपनी अपनी जीत का दावा कर रहे हैं, जैसे आप कर रहे हैं, तो आप ऐसा क्या जनता के सामने अलग पेश कर रहे हैं जिसको देखकर जनता आपको वोट करे?
जी, हम अलग दावा पेश कर रहे हैं क्योंकि हमारे अंदर समर्पण का भाव है। आम आदमी पार्टी की तरह नहीं। एक अभी आज के अखबार में मैंने देखा कि नब्बे लाख रुपए के नब्बे लाख की टिकट बेचने का दावा आम आदमी के विधायक के साले ने और इसके किसी रिश्तेदार ने किया है। तो भारतीय जनता पार्टी तो ऐसा कभी नहीं करती ना। वो पैसों में टिकट लेके आए हैं, वो पैसों में टिकट लेके आए, वो क्या दावा करेंगे, वो क्या चुनाव जीतेंगे? हर हर तरफ आप देखो, अगर गाड़ी जा रही है, वार्ड की गाड़ी जा रही है तो शशि के नाम के गाने बज रहे हैं, भगवा के ही गाने बज रहे हैं। और भगवा का मतलब है भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ही, भारतीय जनता पार्टी ने आज राम मंदिर बनवा दिया, तीन सौ सत्तर हटवा दी।
इस बार एमसीडी में किसकी लहर देख रहे हैं?
बीजेपी की।
बीजेपी ही क्यों?
बीजेपी काम करती है, बाकी तो चोर चक्के हैं।
हाँ, कौन चोर चक्के है?
आम आदमी पार्टी वाले।
आम आदमी पार्टी कैसी चोर चक्की है, किस आधार पर बोल रहे हैं?
यहाँ का विधायक ही चोर है, जे, जेल काटने के कगार पे है, ऐसे ही पाल रखे हैं उसने।
हाँ, हाँ। तो अच्छा, क्या लग रहा है कि पार्षदी का चुनाव जो शशि जी लड़ रहे हैं, क्या लग रहा है आगे भविष्य में क्या होने जा रहा है?
और उसमें जीत है इनकी तो निश्चित है।
अच्छा, टक्कर किसे किसे देंगे?
टक्कर ही नहीं है, ही नहीं कोई टक्कर में।
कोई टक्कर में नहीं। लेकिन आम आदमी पार्टी दावा कर रही है लगातार कि उनकी जीत हो रही है।
नहीं बिल्कुल, उन्हें झूठ बोलने का सबसे लाइसेंस मिला हुआ है, उनको तो झूठ बोलने का लाइसेंस मिला हुआ है, वो कुछ भी बोल देते हैं।
हाँ, हाँ, कुछ भी बोल देती है। तो मतलब झूठ के आधार पर उन्हें वोट नहीं देंगे?
हम्म, नहीं, बिल्कुल नहीं।
नहीं देंगे। विकास कैसे? अच्छा, यहाँ पर मुद्दे कौन कौन से हैं जिस आधार पर आप आ, वोट डालेंगे?
यहाँ यहाँ के विधायक ने कोई काम ही नहीं किया बिल्कुल।
हम्म,
कहीं देख लो जा करके, आप देख रहे हैं गांव की हालत, नालियों की हालत, सड़क की हालत, ना विधायक कुछ कर रहा, और जो पहले निगम पार्षद था उसने कुछ नहीं किया यहाँ।
तो मतलब इस बार लहर शशि जी लेकर आएंगे, बदलाव लेकर आएंगे, तूफान की तरह आएंगे।
अरे तूफान की तरह आएंगे। हाँ,
अच्छा, परिवर्तन कितना देख पाएंगे इनके आने के बाद, विकास कितना देख पाएंगे, क्या उम्मीद लग रही है?
ऐसा है, ये पढ़ा लिखा लड़का है, ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट है और पार्टी से जुड़ा हुआ है, अब से नहीं पंद्रह साल से।
हाँ, हाँ, तो मतलब विकास करेंगे इस बार।
विकास जो जिसको कुछ लिखना नहीं आता उनको निगम पार्षद बना दो, आई समझ से यही पता नहीं कि पैसा आएगा कहाँ से, क्या विकास करेगा वो।
अच्छा, क्या लग रहा है इस बार एमसीडी में कौन जीतने जा रहा है?
बीजेपी जीतेगी, हम तो बीजेपी के हैं, हम तो बीजेपी का ही वो लगाएंगे।
अच्छा बी अच्छा, बीजेपी ही क्यों?
भाई बीजेपी के हैं शुरू से, कोई पचास साल से वोट घेर रहे हैं तो बीजेपी घेर रहे हैं।
हाँ, अच्छा, बीजेपी को ही कह रहे हैं, लेकिन आम आदमी कह, आम आदमी पार्टी कह रही है कि वही जीत रही है इस बार तो।
आदम आदमी पार्टी, आदम आम आदमी पार्टी गई यहाँ धरना चला पैंतालीस दिन तक।
हाँ,
आम आदमी ने स्कूल घेर लिया रोहिंग्या बसाने के लिए, वहाँ धरना चला था।
हाँ, हाँ, तो मतलब इस बार मतलब बीजेपी के साथ।
<laughs> हाँ, बीजेपी के साथ। <laughs>
जी, क्या लग रहा है इस बार एमसीडी में कौन जीतने जा रहा है?
एमसीडी में जी बीजेपी आएगी अब की बार तो दिल्ली में।
बीजेपी ही क्यों आएगी?
बीजेपी ये मोदी का चेहरा है जी, मोदी पे वोट है सबकी।
सबके मतलब व्यक्ति विशेष पर किसी पे वोट नहीं दिया जाएगा।
हाँ मोदी, सब मोदी पे वोट है जी सब।
तो मतलब मुद्दे क्या क्या देख रहे हैं, किस आधार पर वोट डालोगे?
मुद्दे तो हमारे यहाँ पे कोई काम होए नहीं, अब तो मुद्दे तो ज़मीन ये देख लो आप जाके थोड़ा इधर जाके देखो रोड गलियाँ, आप हमारे गांव में जाके देखा इधर जो गलियाँ है उधर पानी भरा हुआ है गलियों में दिल्ली में।
तो मतलब शशि जी अगर जीत जाते हैं तो मतलब ये विकास हो जाएगा।
ये गुड़गांव के बॉर्डर से लगता हुआ दिल्ली का लास्ट गांव है। आप किसी भी बॉर्डर पे जाके इधर आप जाके गुड़गांव में जब एंट्री करोगे ना तो आपको ऐसा महसूस होगा कि हाँ भाई कहीं आगे लाइट वगैरह सब कुछ जगमगाट, और आप यहाँ से अंधेरे में निकलोगे ना आपके साथ कोई भी लूटपाट हो सकती है, सिर्फ लाइट वगैरह कुछ नहीं है किसी प्रकार की कोई सुविधा। आप देखो आके कभी, ये तो हरियाणा के सबसे पिछड़े हुए गाँव की तरह है दिल्ली। यहाँ तो कुछ विकास कार्य कुछ ही प्रकार के भी नहीं हो रहे। ये लाइट वाइट ये भी जो वैसे आज तक कोई बन गया तो एक लाइट लगा दी चौराहे पे, नहीं तो कोई कुछ काम नहीं जी यहाँ पे। आप नालियाँ देख लो यहाँ की नालियाँ।
तो मतलब ये समस्याओं से निजात कैसे मिलेगा?
निजात जी देखो मोदी सरकार, ये मोदी के हाथ में सत्ता आएगी तो मोदी संभालेंगे जी। अब तो दिल्ली में सरकार तो आम आदमी की थी, उसने सारे सबको खा लिया, पर अब देखते हैं।
हाँ, लेकिन एमसीडी की बात करें तो वो तो बीजेपी के ही पास है, तो आपके पार्षद जो शशि जी यहाँ पर उम्मीदवार बने हैं पार्षद के, क्या लग रहा है कि वो आपका विकास करेंगे? आपकी जो, जो अब समस्या है?
हाँ जी उम्मीद तो है जी, उम्मीद है जी, उम्मीद है, उम्मीद है।
हाँ, उम्मीद है। तो मतलब किसके साथ है इस बार?
हम्म अब की बात तो बीजेपी के साथ है।
बीजेपी के साथ है।
हम्म।
अच्छा, आम आदमी पार्टी तो दावा कर रही है कि वो जीत रही है इस बार।
नहीं नहीं, आम आदमी का सुपड़ा साफ है यहाँ से।
सुपड़ा साहब है मतलब।
हाँ
और कांग्रेस कहाँ दिखाई दे रही है?
कांग्रेस भी नहीं है,
कांग्रेस भी नहीं है, मतलब केवल बीजेपी, टक्कर किसी को नहीं देंगे, किसी को नहीं।
हम्म, किसी को नहीं, एक तरफा बीजेपी।
तो देख रहे हैं आप इस वक्त हम लोग पूरे 125 वार्ड में घूमे हैं और आपको दिखाया है कि bjp ummedwar शशि यादव ने किस तरीके से अपना चुनावी कैंपेन जारी रखा है और लगातार जनता के बीच वो बने हुए हैं। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए बने रहेगा The News15 के साथ। मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन प्रताप के साथ, दिल्ली।